टीवी सीरियल गुम है किसी के प्यार में की कहानी लीप के बाद फैंस को लग रही है कौपी फैंस का फूटा गुसा नए प्रुमो को देखने के बाद सही और विराठ की बता दी हूब हूब कौपी मेकर्स पर निकाला ऐसा गुसा की कह गई ये बड़ी बात तो फैर चली आपको बताते हैं कि आखिर क्यों फैंस हैं नाराज क्यों 20 साल के जनरेशन लीप के बाद मेकर्स नहीं कर पा रहे हैं फैंस को खुश तो इस वीडियो को कीजिए मैकसिमम लाइक और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए देख तमाशा टीवी का एक तरफ तो सीन हूबहू कौपी होने की तुपता सबूत मिले हैं जहां सहीं और जकताब की सीन को हूबहू नकल बताए गया है मेकर्स को फैंस के द्वारा तो दूसरी तरफ अब विराट और पाखी के डांस सीन भी इशान और रीवा द्वारा कौपी किये गए हैं तो साफ तोर पे यहां पे फैंस अब इस तरीके से मेकर्स पर गुसा निकाल रहे हैं इतना ही नहीं इंस्टाग्राम पर एक प्रोमो सामने आया है श्टार प्लस के इस शो से जिसके बाद अब ऑफिशल हो गया है कि इस शो में एक बार फिर साइं और विराट की केमिश्ट्री को ही एक बार फिर रिपिट किया जा रहा है और इस पर अब फैंस का गुसा फूटा है मेकर्स पर लोगों ने तरह तरह की उंगली उठाना शुरू कर दिया है इससे पहले भी ये कहा जा रहा था कि सई और विराट की जूड़ी की तरह ही उनकी बीटी के साथ भी यही कुछ होने वाला है जैसा कि सई के साथ हुआ था जैसे विराट हमेशा सही सई से दूर रहा करता था ऐसा ही कुछ इशान के साथ भी होगा लेकिन अब तो ऐसा लग पूरी की पूरी पिचर ही कॉपी की जा रही है एक यूजर ने लिखा सही कहा विराट और पाकी बैस्ट थे अगले एक और यूजर ने लिखा कितना भी कोशिश कर लो यार विराट और पाकी जैसी एक्टिंग नहीं कर सकते तीसरे यूजर ने लिखा विराट और पाकी बेस्ट हैं चौथे यूजर ने लिखा एक ही स्टोरी दोबारा घुमाते हो अगले को और यूजर ने लिखा आप लोग एक जैसे चीजRO को लेकर फैंस ने दो टूक जवाब दिया है या तो आप कुछ नई स्टोरी लेके आएं वरना शो को बंद कर दिया जाए फिलहाल के लिए आपका क्या है ओपीनियन मेकर्स के इस वाहियात हरकत पे लिखिएगा जरूर अपना ओपीनियन कमेंट बॉक्स में और इसी तरीके की वीडियो के ये चैनल को सब्सक्राइब